हाय दोस्तों, हम इस वीडियो के माध्यम से पांच स्टॉक के ऊपर एनालिसिस करने जा रहे हैं जो आपको बहुत कम टाइम के अंदर बहुत बड़ा मुनाफा दे सकता है। तो हम ये वीडियो के माध्यम से ये जानेंगे वो सारे स्टॉक पे हम किसी लेवल के आसपास एंट्री कर सकते हैं और उसी में किस टाइप का कैंडलस्टिक पैटर्न फॉर्म हो रहा है और वो स्टॉक कितना जल्दी हमको कितना बड़ा मुनाफा दे सकता है। तो दोस्तों आप ये वीडियो को पूरा देखिए तो मैंने जो भी सारे टेक्निकल एनालिसिस करूंगा वो स्टॉक के बारे में आपको अच्छे से पता चल जाएगा। तो चलिए दोस्तों हम ये सारे स्टॉक का चार्ट पैटर्न ओपन करके टेक्निकल एनालिसिस करके जानते हैं कि ये स्टॉक किसी दिशा पे मूव करने के लिए हमको अभी सिग्नल दे रहा है। अगर आप लोग पहली बार मेरा वीडियो को देख रहे हो और हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैंने रोजाना आपके लिए ऐसे वीडियो लेके आता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों ये स्टॉक के बारे में जानते हैं। दोस्तों पहला स्क्रिप्ट पे हम radico stock के ऊपर एनालिसिस करने जा रहे हैं और देखिए मैंने यहाँ पे रैडिको का डेली चार्ट ओपन किया है और इसी डेली चार्ट के हिसाब से ये रैडिको का स्टॉक चार से पाँच महीना से एक रेंज के अंदर मूव कर रहा था। तो देखिए इसका जो रेंज आ रहा था ये 355 लेवल से लेकर 445 का लेवल के अंदर ये चार से पाँच महीना से मूव कर रहा था। और देखिए दोस्तों जब भी ये रैडिको का स्टॉक ये डबल बॉटम का लेवल के आसपास आया, मतलब जब ये स्टॉक 355 लेवल के आसपास आया, इसी लेवल को आने के बाद ये धीरे धीरे ऊपर जाने की हमको सिग्नल दे रहा है। और देखिए लगभग एक से डेढ़ महीना से ये स्टॉक ऊपर की तरफ जा रहा है, लेकिन ये आठ से दस दिन पे ये स्टॉक एक रेंज के अंदर मूव कर रहा था। तो 387 लेवल से लेकर 407 के अंदर, तो ये 20 पॉइंट के अंदर ये स्टॉक आठ दस दिनों से मूव कर रहा था। लेकिन ये लास्ट trading डे पे ये एक हैमर टाइप का पैटर्न फॉर्म करके ये लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। तो दोस्तों अगर कोई भी स्टॉक किसी भी रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस करके हाई वॉल्यूम के साथ अच्छा बुलिश कैंडल बना के ऊपर जाके क्लोजिंग देता है तो हमको वहां पे क्लियर कंफर्मेशन मिलता है कि वो स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। और देखिए दोस्तों जब ये स्टॉक ये लेवल को तोड़ के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया, यहाँ पे अगर आप वॉल्यूम को भी देखेंगे तो ये कुछ दिनों से अच्छे वॉल्यूम आ रहा है और ये अच्छे वॉल्यूम के साथ ये लेवल को तोड़ के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। तो यहाँ पे हमको क्लियर कंफर्मेशन मिल रहा है कि स्टॉक और ज्यादा ऊपर की तरफ जाएगा। मैंने यहाँ पे सिंपल मूविंग एवरेज ऐड किया है। तो देखिए दोस्तों ये जो लाइन आपको दिख रहा है ये 50 पीरियड सिंपल मूविंग एवरेज है। तो दोस्तों अगर कोई भी स्टॉक 50 पीरियड सिंपल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड करने लगता है तो हम उस स्टॉक को बुलिश मानते हैं। अगर कोई भी स्टॉक उसका नीचे ट्रेड करने लगता है तो हम उस स्टॉक को बियरिश मानते हैं। और देखिए दोस्तों ये स्टॉक अभी ये 50 पीरियड सिंपल मूविंग एवरेज को क्रॉस करके ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। इसीलिए दोस्तों मैक्सिमम चांस है कि स्टॉक इसी लेवल से ऊपर की तरफ जाएगा।
दोस्तों, अगर आप ये स्टॉक पे खरीदारी करना चाहते हैं, ये जो लास्ट trading डे का हाई है जो कि आ रहा है 413.6 के आसपास, तो आप 414 मान के चलिए। अगर आप 414 लेवल के आसपास इसी स्टॉक पे खरीदारी करना चाहते हैं तो आप वो लेवल पे खरीदारी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आप उसी लेवल के आसपास खरीदारी करेंगे, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा आप ये 387 लेवल के आसपास रख के चल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको 20-25 पॉइंट के आसपास आपकी स्टॉप लॉस आएगा। और देखिए अगर आप ये लेवल के आसपास बाइंग करेंगे, आपका जो टारगेट आएगा ये 445 लेवल को आप टारगेट मान के चलेंगे। तो यहाँ पे 30-35 पॉइंट के आसपास आपकी टारगेट आ रहा है और 15-20 पॉइंट के आसपास आपकी स्टॉप लॉस आ रहा है। तो दोस्तों वन इस टू टू के रेशियो के आसपास यहाँ पे हमको ट्रेड करने के लिए मिल रहा है। देखिए दोस्तों, मैंने इसी लेवल को क्यों टारगेट मान के चला, क्योंकि ये स्टॉक के लिए ये 445 का लेवल एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का लेवल है। क्योंकि देखिए काफी बार ये स्टॉक ये लेवल को आने के बाद फिर वापस नीचे की तरफ आ चुका है, इसीलिए मेजर चांस है कि जब ये स्टॉक ऊपर की तरफ आएगा और ये 445 लेवल के आसपास आएगा तो ये स्टॉक के लिए ये लेवल रेजिस्टेंस बन सकता है। अगर ये स्टॉक ये लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला जाता है तो फिर हमारा जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा ये 475 से लेकर ये 495 के आसपास। तो देखिए दोस्तों, इसके ऊपर हमको और 40-50 पॉइंट का हमारा टारगेट आ रहा है, लेकिन हमको अभी ये लेवल को टारगेट मान के चलना है। अगर ये स्टॉक ये लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाता है तो फिर हमारे जो 445 का लेवल है ये लेवल आ जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये था radico stock के ऊपर मेरा टेक्निकल एनालिसिस, और इसी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से ये स्टॉक अभी ऊपर जाने के लिए हमको सिग्नल दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, अभी सेकंड स्क्रिप्ट के बारे में जानते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने सेकंड स्क्रिप्ट पे पीसी ज्वेलर को लिया है और ये पीसी ज्वेलर के बारे में आपको अच्छे से पता होगा। देखिए ये कुछ महीना पहले ये पीसी ज्वेलर कितना तेजी से नीचे की तरफ आ गया था, लेकिन ये बेसिकली 44 लेवल को आने के बाद ये लेवल से स्टॉक धीरे-धीरे ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। और देखिए ये कुछ महीना से ये स्टॉक एक रेंज के अंदर मूव कर रहा है। तो बेसिकली 50 से लेकर 100 का रेंज के अंदर ये स्टॉक मूव कर रहा है। मैंने यहाँ पे एक down side trend line draw करके रखा था, तो देखिए इसी ट्रेंड लाइन के नीचे ये 3-4 महीना से ट्रेड कर रहा था, लेकिन अभी 10-15 दिनों से ये ट्रेंड लाइन को ये स्टॉक क्रॉस करके ऊपर की तरफ जाके ट्रेड कर रहा है। और देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, ये स्टॉक बेसिकली इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर 15-20 दिनों से ट्रेड कर रहा है। अगर कोई भी स्टॉक किसी भी ट्रेंड लाइन के ऊपर ट्रेड करने लगता है तो हम उस स्टॉक को बुलिश मानते हैं और उस पर हम बाइंग करके होल्ड करके रख सकते हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, जब भी ये स्टॉक ये ट्रेंड लाइन को क्रॉस करके नीचे आके क्लोजिंग देगा, हम फिर हमारा पोजीशन क्लोज करके निकल जाएंगे।
और देखिए यहाँ पे ये लास्ट trading डे पे ये जो कैंडल आपको दिख रहा है ये एक स्पिनिंग टॉप का पैटर्न फॉर्म किया है। तो स्पिनिंग टॉप मतलब अगर मार्केट नीचे की तरफ आ रहा है तो उसी लेवल से वो स्टॉक उसको रिवर्स करके ऊपर की तरफ ले जाता है। इसीलिए इसी लेवल से ये स्टॉक ऊपर जाने के लिए बहुत ज़्यादा चांस है। और देखिए अगर आप ये दो दिन का कैंडल स्टिक पैटर्न को देखेंगे, ये दो दिन का कैंडल स्टिक पैटर्न के हिसाब से यहाँ पे बुलिश हरामी का पैटर्न फॉर्म हो रहा है। तो बुलिश हरामी का पैटर्न एक बाइंग का पैटर्न है जो स्टॉक को ऊपर जाने के लिए हमको सिग्नल देता है। इसीलिए दोस्तों मैक्सिमम चांस है कि स्टॉक इसी लेवल से ऊपर की तरफ जाएगा। और देखिए दोस्तों ये लास्ट trading डे पे ये जो कैंडल फॉर्म किया ये तो बुलिश कैंडल है, लेकिन ये बुलिश कैंडल देखिए हाई वॉल्यूम के साथ ये बुलिश कैंडल फॉर्म किया है, इसलिए मेजर चांस है कि स्टॉक इसी लेवल से ऊपर की तरफ जा सकता है। और मैंने यहाँ पे ये जो लाइन ड्रॉ करके रखा है ये 50 पीरियड सिंपल मूविंग एवरेज है। ऑलरेडी ये स्टॉक 50 पीरियड सिंपल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड करने लगा है। तो ये 50 पीरियड सिंपल मूविंग एवरेज के हिसाब से भी ये हमको सिग्नल दे रहा है कि ये स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। लेकिन देखिए दोस्तों हमको इसी स्टॉक पे अभी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, हम इसी स्टॉक पे अभी ट्रैक करके चलेंगे। अगर ये स्टॉक ये 90 लेवल के आसपास आएगा और इसके ऊपर जाके ट्रेड करने लगेगा तो अभी आप इस स्टॉक पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। और देखिए अगर आप ये 90 के ऊपर ये स्टॉक पे खरीदारी करोगे, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा आप बेसिकली 82 लेवल के आसपास रखोगे। तो यहाँ पे 7 से 8 पॉइंट के आसपास आपकी स्टॉप लॉस रहेगा और आपका जो बेसिक टारगेट आएगा ये 100 के आसपास आएगा। तो देखिए दोस्तों ये 100 का लेवल बेसिकली 1 से 2 हफ्ते के अंदर अचीव हो जाना चाहिए। और जब ये स्टॉक ये 100 का लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाके ट्रेड करने लगेगा तो देखिए हमारा जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा ये 166 का लेवल के आसपास। अगर ये स्टॉक ये 100 का लेवल को क्रॉस करके ऊपर चला जाएगा तो हमारे लिए स्टॉक पे एक बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी बनेगा, जहाँ पे हम इन्वेस्टमेंट करके उसको 3 से 4 महीना या 6 महीना के आसपास उस पर रख सकते हैं। लेकिन देखिए दोस्तों आपको इसी स्टॉक पे अभी ट्रैक करना है। तो जब ये स्टॉक इसी लेवल से ऊपर की तरफ जाएगा और बेसिकली ये 90 का लेवल को क्रॉस कर लेगा तो अभी आप इसी स्टॉक पे 1 से 2 हफ्ते के लिए बाय करके जा सकते हो। क्योंकि अगर आप 1 से 2 हफ्ते के लिए इसी स्टॉक पे खरीदारी करते हो तो आपके लिए पहला टारगेट ये 100 का लेवल के आसपास रहेगा। ठीक है दोस्तों, ये था पीसी ज्वेलर के ऊपर मेरा टेक्निकल एनालिसिस। और इसी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से हमको यहाँ पे क्लियर कंफर्मेशन मिल रहा है कि इसी स्टॉक पे अभी हमको ट्रैक करना है, क्योंकि ये स्टॉक अभी अपवर्ड डायरेक्शन पे जा रहा है। तो अगर ये स्टॉक 90 लेवल को क्रॉस कर लेता है फिर हमको ये स्टॉक पे क्लियर कंफर्मेशन मिल जाएगा कि ये स्टॉक अभी ऊपर की तरफ जाने की हमको सिग्नल दे रहा है। तो चलिए दोस्तों अभी थर्ड स्क्रिप्ट के बारे में टेक्निकल एनालिसिस करके जानते हैं।
देखिए दोस्तों, थर्ड स्क्रिप्ट पे मैंने suven stock के ऊपर टेक्निकल एनालिसिस करने जा रहा हूं। तो मैंने यहाँ पे suven stock का डेली चार्ट ओपन किया है और ये डेली चार्ट के हिसाब से ये suven stock कुछ महीना से धीरे धीरे नीचे की तरफ आ रहा था, लेकिन जब ये 176 लेवल के आसपास आया, इसी लेवल से ये स्टॉक धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। अगर आप यहाँ पे ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ करके देखेंगे, ये ट्रेंड लाइन के ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों इसीलिए मैक्सिमम चांस है कि स्टॉक और ज़्यादा ऊपर की तरफ जाएगा, लेकिन हमको इस स्टॉक पे अभी थोड़ा ट्रैक करना है, क्योंकि देखिए जब ये स्टॉक ये 270 लेवल के आसपास आया, ये लेवल ये स्टॉक के लिए एक रेजिस्टेंस बन रहा था और देखिए रेजिस्टेंस लेवल को आने के बाद ये बियरिश पैटर्न फॉर्म करके ये थोड़ा सा नीचे आ गया है। तो देखिए अगर आप ये कैंडल को देखेंगे, ये एक इन्वर्टेड हैमर है और अगर आप ये दोनों कैंडल को देखते हैं तो ये बियरिश एनगल्फिंग का पैटर्न फॉर्म किया है। तो देखिए यहाँ पे बियरिश पैटर्न फॉर्म करने के बाद ये स्टॉक थोड़ा नीचे आ गया था, लेकिन देखिए चार पांच दिनों से फिर ये वापस धीरे धीरे ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और ये लास्ट trading डे पे ये जो कैंडल फॉर्म किया है ये लगभग एक हैमर पैटर्न है और यहाँ पे इसका वॉल्यूम भी अच्छा खासा आ रहा है। इसलिए दोस्तों अच्छे वॉल्यूम के साथ ये स्टॉक धीरे धीरे ऊपर जाने की हमको सिग्नल दे रहा है। लेकिन हमको इसी स्टॉक पे अभी इन्वेस्टमेंट करने से पहले हमको अभी इसी स्टॉक पे वेट करना है। तो जब ये स्टॉक ये 272 लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला जाएगा, हमारे लिए एक अच्छा मौका बनेगा जहां पे हम इस पे बाय करके एक महीना से डेढ़ महीना के आसपास रख पाएंगे। अगर ये स्टॉक 272 का लेवल के ऊपर ट्रेड करने लगता है तो हमारे लिए जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा ये 319 का लेवल के आसपास। अगर आप ये लेवल के आसपास खरीदारी करोगे, आपकी जो स्टॉप लॉस रहेगा आप बेसिकली ये 260 या 258 लेवल के आसपास रखोगे। तो दोस्तों ये स्टॉक पे भी हमको अभी एक अच्छा मौका बन रहा है जहां पे हम अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं, लेकिन हमको अभी इसी स्टॉक पे थोड़ा वेट करना है। जब ये स्टॉक 272 का ऊपर की तरफ चला जाएगा तो अभी हम उसी स्टॉक पे खरीदारी करेंगे। तो दोस्तों ये था suven stock के ऊपर मेरा टेक्निकल एनालिसिस और इसी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से ये स्टॉक अभी क्लियर अप ट्रेंड पे चल रहा है। अगर ये स्टॉक 272 का रेजिस्टेंस लेवल को क्रॉस करके ऊपर चला जाता है तो फिर आप इसी स्टॉक पे खरीदारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अभी स्क्रिप्ट 4 के बारे में जानते हैं। दोस्तों स्क्रिप्ट 4 पे मैंने gati stock के बारे में बात करने जा रहा हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे gati stock का डेली चार्ट ओपन किया है। तो दोस्तों आपको ये स्टॉक का चार्ट देख के क्या समझ में आता है? अगर आप ये गति का स्टॉक को अच्छे से देखोगे, ये स्टॉक 66 लेवल से लेकर 120 लेवल के आसपास ये लगभग एक साल से मूव कर रहा है। तो देखिए दोस्तों जब भी ये स्टॉक 120 लेवल के आसपास आया है, इसी लेवल से ये स्टॉक नीचे की तरफ आ गया है और जब ये स्टॉक ये 65 या 66 लेवल के आसपास आता है, इसी लेवल से ये स्टॉक एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बना के ऊपर की तरफ चला जाता है। तो देखिए जब ये स्टॉक इसी लेवल के आसपास एक बार आया था, ये वापस ऊपर की तरफ चला गया था। फिर जब वापस इसी लेवल से नीचे की तरफ आ गया तो देखिए यहाँ पे ये जो पैटर्न फॉर्म किया है, ये एक बुलिश एनगल्फिंग का पैटर्न वापस फॉर्म करके इसी लेवल से ये ऊपर की तरफ जा रहा है।
तो लगभग एक महीना से ये स्टॉक क्लियर अप ट्रेंड पे चल रहा है, लेकिन अभी देखिए ये एक डबल टॉप का लेवल पे आके पहुंचा है। तो इसका जो डबल टॉप का लेवल 94 लेवल से लेकर 90 लेवल के आसपास आ रहा है। तो दोस्तों अगर ये स्टॉक ये लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला जाता है तो आप इसी स्टॉक पे खरीदारी कर सकते हैं। अगर ये स्टॉक पे आप 94 पे ऊपर खरीदारी करते हैं तो आपका जो पहला टारगेट रहेगा ये 120 लेवल के आसपास। और देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, ये ट्रेंड लाइन के हिसाब से ये स्टॉक लगभग हर दिन हायर हाई हायर लो बना के ये धीरे धीरे ऊपर की तरफ जा रहा है। और देखिए लास्ट trading डे पे ये जो पैटर्न आपको दिख रहा है ये एक हैमर पैटर्न है और यहाँ पे इसका बहुत बड़ा वॉल्यूम के साथ ये हैमर पैटर्न बना के ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। इसीलिए दोस्तों मेजर चांस है कि स्टॉक कल इसी लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला जाएगा। तो दोस्तों अगर ये स्टॉक ऊपर की तरफ चला जाता है और इसके ऊपर क्लोजिंग देता है तो आप इस स्टॉक पे खरीदारी करके चल सकोगे। और देखिए अगर आप इसके ऊपर खरीदारी करते हो तो आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा आप ये 88 लेवल के आसपास रखोगे। तो यहाँ पे आपको 7 से 8 पॉइंट के आसपास स्टॉप लॉस आएगा और इसी लेवल से आपका जो टारगेट आएगा बेसिकली 20-25 पॉइंट के आसपास आपकी टारगेट आएगा। तो देखिए यहाँ पे one is to three ratio पे आपको ट्रेड करने के लिए मिलेगा। तो ये टेक्निकल एनालिसिस और ये ट्रेंड के हिसाब से ये स्टॉक पे अभी क्लियर कंफर्मेशन बन रहा है कि ये स्टॉक अभी ऊपर की तरफ जा पाएगा। ठीक है दोस्तों, ये था gati stock के ऊपर मेरा टेक्निकल एनालिसिस और इसी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से ये स्टॉक अभी ऊपर जाने के लिए क्लियर कंफर्मेशन दे रहा है। तो चलिए दोस्तों अभी स्क्रिप्ट फाइव के बारे में जानते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे स्क्रिप्ट फाइव पे मैंने एस्ट्राजेन स्टॉक के ऊपर टेक्निकल एनालिसिस करने जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है और देखिए अगर आप इसका ट्रेंड को देखेंगे ये लगभग दो से तीन महीना से क्लियर अप ट्रेंड पे चल रहा है और अभी एक डबल टॉप का लेवल पे आके पहुंचा है और ये डबल टॉप का लेवल को आने के बाद ये थोड़ा साइड वाइज मूव कर रहा है। अगर आप इसी चार्ट को अच्छे से देखेंगे तो देखिए यहाँ पे ये एक फ्लैग पैटर्न फॉर्म कर रहा है। तो दोस्तों फ्लैग पैटर्न का ये है डंडा और ये है झंडा। तो देखिए दोस्तों फ्लैग पैटर्न एक कंटिन्यूएशन पैटर्न होता है। कंटिन्यूएशन पैटर्न मतलब स्टॉक जिस दिशा पे मूव करता है कुछ दिन पॉज लेने के बाद फिर वापस उसी दिशा पे ये स्टॉक चला जाता है। तो ये स्टॉक अभी ऊपर की तरफ जा रहा था और कुछ दिन के लिए ये स्टॉक अभी यहाँ पे पॉज ले रहा है। तो यहाँ पे इसी लेवल से ये पॉज लेने के बाद जब ये स्टॉक वापस ये रेंज को क्रॉस करके ऊपर जाके क्लोजिंग देगा तो इसका जो रेंज आ रहा है 2031 का लेवल। तो जब ये स्टॉक 2031 को क्रॉस करके ऊपर ट्रेड करने लगेगा तो ये स्टॉक इसी लेवल से और तेजी से ऊपर की तरफ चला जाएगा। और देखिए दोस्तों, ये स्टॉक अभी इसका ऑल टाइम हाई पे है। तो दोस्तों, अगर कोई भी स्टॉक इसका ऑल टाइम हाई पे ट्रेड करता है तो बेसिकली आपको कैसे पता चलेगा कि अगर ये लेवल को क्रॉस करके ऊपर की तरफ चला जाता है तो फिर ये कितना ऊपर जा सकता है। तो दोस्तों, उसका टारगेट को जानने से पहले मैंने और एक चीज़ यहाँ पे कंफर्म कर देता हूँ कि मैं क्यों बोल रहा हूँ कि ये स्टॉक अभी इसी लेवल से ऊपर की तरफ जा सकेगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पे लास्ट trading डे पे ये जो कैंडल पैटर्न फॉर्म किया, ये एक बुलिश पैटर्न फॉर्म किया है। और जब भी कोई भी कैंडल पे बुलिश पैटर्न आता है, उसका अगर वॉल्यूम बहुत हाई वॉल्यूम रहता है, तो अगर हाई वॉल्यूम के साथ अच्छा बुलिश पैटर्न फॉर्म करता है तो हमको उसी स्टॉक पे क्लियर कन्फर्मेशन मिलता है कि वो स्टॉक उसी लेवल से ऊपर की तरफ जाएगा। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे बुलिश पैटर्न फॉर्म होने के बाद ये देखिए, अगर आप ये दो दिन का कैंडल को देखेंगे, ये एक बुलिश एंगल्फिंग का पैटर्न फॉर्म किया है। तो दोस्तों, बुलिश एंगल्फिंग का पैटर्न एक बाइंग पैटर्न होता है जो कि हमको सिग्नल देता है कि इसी लेवल से वो स्टॉक ऊपर की तरफ जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे एक दो दिनों से बाइंग पैटर्न फॉर्म कर रहा है, लेकिन हमको इसी स्टॉक पे एंट्री तभी करना है जब ये 2031 लेवल को क्रॉस करके ऊपर ट्रेड करने लगेगा और ऊपर जाके क्लोजिंग देगा। तो दोस्तों, अगर आप इसके ऊपर ट्रेड करोगे, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा, बेसिकली आपकी स्टॉप लॉस आपको 1915 लेवल के आसपास रखना पड़ेगा। तो दोस्तों, अगर आप इसी लेवल के आसपास स्टॉप लॉस रखते हो, आपका पहला टारगेट किसी लेवल के आसपास होना चाहिए। तो देखिए, पहला टारगेट जानने के लिए मैंने यहाँ पे फिबोनाची एक्सटेंशन का लेवल को ड्रॉ किया है। तो देखिए, एक्सटेंशन लेवल के हिसाब से ये जो 61.8 परसेंटेज का लेवल है, ये 2426 लेवल के आसपास आ रहा है। दोस्तों, मैंने यहाँ पे इसका छोटा चार्ट देख के आपको बताया था कि ये लगभग ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन देखिए ये ऑल टाइम हाई पे नहीं है। इसका जो ऑल टाइम हाई है ये 2650 के आसपास आया था। तो देखिए दोस्तों, ये स्टॉक अभी उसी लेवल के आसपास जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन यहाँ पे मैंने ये जो फिबोनाची एक्सटेंशन ड्रॉ किया है, इसी लेवल के हिसाब से ये जो 61.8 परसेंटेज का लेवल है 2426 के आसपास आ रहा है। तो हो सके आपको ये नंबर नहीं दिख रहा हो, इसीलिए मैंने यहाँ पे बता दे रहा हूँ कि 2426 का लेवल हमारा पहला टारगेट रहेगा। अगर ये स्टॉक 2426 लेवल को क्रॉस करके ऊपर जाएगा तो फिर हमारा जो सेकेंड टारगेट 78.3 परसेंटेज का लेवल जो कि 2561 के आसपास आएगा। और ये देखिए 2561 के बाद हमारे लिए ये डबल टॉप का लेवल जो कि 2650 के आसपास आ रहा है, हमारा थर्ड टारगेट बनेगा। लेकिन दोस्तों, हमको इस स्टॉक पे एंट्री करने से पहले हमको अभी थोड़ा वेट करना है। तो जब ये स्टॉक ये 2031 लेवल को क्रॉस करके ऊपर चला जाएगा तो अभी हम ये स्टॉक पे एंट्री कर पाएंगे।
ठीक है दोस्तों, ये था एस्ट्राजेन स्टॉक के ऊपर मेरा टेक्निकल एनालिसिस और इसी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से ये स्टॉक इसी लेवल से ऊपर की तरफ जाने की सिग्नल दे रहा है। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे पांच स्टॉक का टेक्निकल एनालिसिस करके आपको बताया और उसका एंट्री टारगेट और स्टॉप लॉस के बारे में किसी लेवल पे एंट्री करना है और एग्जिट करना है आप लोगों के साथ डिस्कशन किया। लेकिन देखिए दोस्तों, आपके सारे स्टॉक पे एंट्री करने से पहले मैंने जितना पॉइंट का रिस्क बता रहा हूँ, अगर आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी के हिसाब से आप उतना रिस्क लेके ट्रेड कर पाओगे तो अभी आप ये स्टॉक पे एंट्री कर सकते हैं।
फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।